हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में मैंने प्लेटो का साम्यवाद सिद्धांत का एक पार्ट को पूरा किया। अब हम लोग आज दूसरे पार्ट को करेंगे। दूसरा पार्ट जो पूरा करेंगे उससे पहले हम लोग पहले समझ लेंगे कि पिछले पार्ट में क्या-क्या किए, थोड़ा सा उसका रिवीजन कर लेते हैं। तो पहले हम लोगों ने चर्चा किया कि प्लेटो के साम्यवाद आदर्श राज्य की स्थापना का साधन है, चर्चा करें। मैंने कुछ क्वेश्चन पे चर्चा किया था और जब ये क्वेश्चन पूरा हो जाने के बाद फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे। दूसरा क्वेश्चन है कि प्लेटो का साम्यवाद शिक्षा के ही उद्देश्य की पूर्ति करने वाला है। तीसरा क्वेश्चन है, यदि प्लेटो के संपत्ति को हटा दिया जाए तो आदर्श राज्य की स्थापना संभव नहीं। चौथा है कि प्लेटो का साम्यवाद को आधुनिक साम्यवाद से तुलना कीजिए। ये जो क्वेश्चन है प्लेटो के साम्यवाद को आधुनिक तुलना, आधुनिक साम्यवाद से तुलना कीजिए, ये जो टॉपिक है हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। आज हम लोग कर रहे हैं प्लेटो के साम्यवाद को। साम्यवाद में हम लोगों ने पिछले वीडियो में चर्चा किया परिवारवाद, संपत्तिवाद, साम्यवाद पर चर्चा कर लिया है। आज इस वीडियो में परिवारवाद चर्चा करेंगे। तो उससे पहले हम लोग ब्रीफ में जान लेते हैं कि क्या था उसमें, कि प्लेटो आदर्श राज्य का क्या चाहता था कि स्थापना हो। उसके लिए उन्होंने न्याय की प्राप्ति के लिए दो चीज़ों को लाया, एक था शिक्षा प्रणाली, दूसरा क्या था साम्यवाद। तो अभिभावक वर्ग को शिक्षा दिया, जब अभिभावक वर्ग को शिक्षा दिया तो फिर उसमें जो त्रुटियां आई, जो उसमें त्रुटियां आई वह क्या-क्या त्रुटियां था। उन्हें लगता था एक परिवार त्रुटि है और दूसरा एक संपत्ति त्रुटि है। दोनों क्या होता कि ये दोनों के आकर्षक में फंस के वो निजी स्वार्थ जो करने लगता है, अपने सार्वत्रिक प्राथमिक देता है, जिसके कारण जो सामाजिक कर्तव्यों का अवहेलना करता है। तो इन बाधाओं को दूर करने के लिए प्लेटो ने क्या किया कि अभिभावक वर्ग के लिए नवीन सामाजिक व्यवस्था लाया। एक है संपत्ति विषयक साम्यवाद, दूसरा है परिवार स्त्री विषयक साम्यवाद। जो पिछले वीडियो में हम लोगों ने संपत्ति विषयक साम्यवाद पर चर्चा किया, तो आज हम लोग चर्चा करेंगे परिवार या स्त्री विषयक साम्यवाद। तो पहले हम लोग भी समझे थे कि प्लेटो क्या बोला था कि साम्यवाद के बिना विवेक निष्क्रिय हो जाता है और क्षुधा रक्षक को भेड़िया बना देती है। क्षुधा मतलब लालसा, आकांक्षा, महत्वाकांक्षा जब रहता है ज़्यादा तो भेड़िया बना देता है रक्षक को। तो इसी पर नेटलशिप भी कहा था कि प्लेटो का साम्यवाद शिक्षा द्वारा उत्पन्न प्रवृत्तियों को प्रभावी और सबल बनाने का एक सहायक यंत्र है। जो शिक्षा वो देना चाहते थे उसमें जो कमियां या त्रुटियां रह गई वह क्या करना चाहते, साम्यवाद के द्वारा उसे पूरा करना चाहते थे। तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में संपत्ति विषयक साम्यवाद पर चर्चा किया और आज हम समझेंगे परिवार या स्त्री विषयक साम्यवाद। तो फ्रेंड्स अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक।
तो अभिभावक वर्ग जो है वह ना ही संपत्ति रखना है ना ही परिवार रखना है, ये प्लेटो का कहना था। क्यों नहीं रखना है? क्योंकि कुशलतापूर्वक कुशलतापूर्वक अपने कर्तव्य का पालन कर सके। अगर कुशलतापूर्वक करना चाहते हैं तो संपत्ति और परिवार से दूर रहें। तो संपत्ति और परिवार, संपत्ति पर हम लोगों ने पिछले बार चर्चा किया है। परिवार में क्या है कि ज़्यादा जोर दिया परिवार के ऊपर। क्यों दिया? क्योंकि संपत्ति, अधिकांश संपत्ति भी जो है परिवार के लिए जमा करता है। तो इसलिए प्लेटो का कहना है कि प्लेटो ने कहा कि अभिभावक वर्ग के स्त्री या पुरुषों में कोई भी अपना निजी परिवार नहीं बनाएगा, कोई भी किसी के साथ अस्थायी रूप से व्यक्तिगत रूप में सहवास नहीं कर सकेगा। स्त्रियां सबकी समान रूप से पत्नियां होगी, इनकी संतानें भी समान रूप से सबकी होगी। ना माता पिता अपनी संतान को जान सकेंगे और ना ही संतान माता पिता को। तो यही था उनका परिवारवाद और स्त्री विषयक साम्यवाद। उनका कहना यही था कि जितने भी अभिभावक वर्ग हैं, अभिभावक वर्ग में कौन आते थे? वही जो शासक हैं या सैनिक हैं। तो जो उनकी स्त्रियां या जो पुरुष हैं, तो जो जो उसका कोई भी निजी परिवार नहीं रहेगा। जो स्त्री रहेगी वह सबकी पत्नियां रहेगी, संतानें हैं वो सबके संतानें होंगे, ना माता पिता होंगे किसी के और ना ही संतान के कोई माता पिता, सब लोग बराबर ही होंगे। तो प्लेटो ने अपनी इस योजना के पक्ष में निम्नलिखित युक्तियां दी। पहला क्या दिया उन्होंने कि अभिभावक वर्ग को पारिवारिक मोह से मुक्त करना। वो चाहते थे कि अभिभावक वर्ग को पारिवारिक मोह से मुक्त कर देने के लिए। जो प्लेटो है बोलता है कि बहुत घातक संस्था है। कौन घातक संस्था है? किसे कहा गया? परिवार को। क्यों कहा? क्योंकि परिवार को इसलिए कहा क्योंकि उस जो आदमी है उसका क्या होता है, संकीर्ण मनोवृत्ति हो जाता है, प्रबल स्वार्थपूर्ण हो जाता है, मोह तथा चिंता में फंस जाता है, जिसका क्या प्रभाव पड़ता है? प्रभाव यही पड़ता है कि वह सार्वजनिक कर्तव्यों का संपादन सजगतापूर्वक नहीं कर पाता है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि वह मोह माया से दूर होना चाहिए, अभिभावक वर्ग को पारिवारिक मोह माया से मुक्त रहना चाहिए। दूसरा उनका कहना था कि राज्य में एकता स्थापित करने हेतु, तो वो कहता है कि जो परिवार होता है तो उसमें मेरे तेरे के भावना हो जाता है व्यक्ति के अंदर, जिसके परिणाम से क्या होता है, सत्ता प्राप्ति के लिए संघर्ष करेगा। तो इसको अंत करने के लिए वो क्या चाहता था कि समस्त, जब समस्त स्त्री पुरुष एक ही परिवार होगा तो इसका फायदा क्या होगा, राजनीतिक एकता की प्राप्ति होगा। तो वही तो प्लेटो कहना चाहता था कि राज्य में एकता स्थापित करने हेतु सारे जो परिवार है वो निजी परिवार नहीं होगा, सबका परिवार होगा, समस्त स्त्री पुरुष एक परिवार के होंगे। तीसरा उन्होंने कहा कि नारियों को मुक्ति तथा समानाधिकार, जब हम एथेंस का बात करते थे, वहाँ पे सार्वजनिक जीवन या सार्वजनिक क्षेत्र में ज़्यादा अधिकार पुरुषों को मिलता था, स्त्रियों को कुछ नहीं मिलता था। स्त्री का क्या कार्य था वहाँ पे? घर के चार दीवारियों के अंदर में रहना, बच्चों को जन्म देना, बच्चों का पालन पोषण करना। तो ये स्त्री जो पालन पोषण कर रहा है, तो स्त्री क्या थी? विवाह जो है एक साधन के रूप में था और स्त्री एक उपकरण। इसीलिए प्लेटो ने कहता है कि परिवार एक ऐसा स्थान है जहां मनुष्य की प्रतिभा का हनन होता है तथा पत्नी की मानसिक शक्ति चौके चूल्हे में बर्बाद हो जाती है। प्लेटो यही कहता है कि स्त्रियों को मुक्ति चाहिए, समानाधिकार चाहिए, जो वहां पे कुछ मिल ही नहीं रहा है, वो बस चोले चूल्हे चौके में ही रह जाती है। तो प्लेटो क्या चाहता है, चूल्हे चौके ना हो के वो ये जो हीन जीवन है उसका अंत हो। वह चाहता था कि स्त्री भी पुरुष के तरह सार्वजनिक जीवन जिए, सार्वजनिक जीवन सार्वजनिक क्षेत्र में भी कार्य करे। वह चाहता था कि स्त्रियों को समान अवसर प्राप्त हो। वह चाहता था कि स्त्रियों को इन सब से, इन दुविधाओं से मुक्ति मिले। और चौथा जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति। प्लेटो का जो थ्योरी है श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति, उसमें कहते हैं प्लेटो कि प्लेटो का विचार है कि स्त्री पुरुष का संसर्ग भी व्यक्तिगत इच्छाओं की तुष्टि के लिए नहीं, वरन राज्य व्यापक हितों में होना चाहिए। तो उनका कहने का मतलब यही था कि आप कुछ श्रेष्ठ स्त्री को लाइए, कुछ श्रेष्ठ पुरुष को लाइए, दोनों में संसर्ग कराइए। जब संसर्ग होगा, जो उससे उत्पन्न बच्चे होंगे तो वो बच्चा कैसा होगा? श्रेष्ठ नस्ल का होगा। सब बच्चे समान होंगे, सबके माता पिता एक होंगे, किसी का अपना माता किसी का अपना बेटा बेटी नहीं होगा, ये सबका बेटा बेटी रहेगा, सबके निजी माता पिता नहीं होंगे। जो बच्चे उत्पन्न बच्चे हुए तो उसका लालन पोषण कौन करेगा? वो शिशु गृह में करेगा। कौन करेगा? राज्य करेगा शिशु गृह में, जिस वजह से शिक्षा उसे भली भांति मिलेगा। इसीलिए प्लेटो ने कहा कि शिक्षा दीक्षा का कार्य जन्म से पूर्व ही पूर्व ही आरंभ हो जाता है। जानिए, प्लेटो ने कहा शिक्षा दीक्षा का कार्य जन्म से पूर्व ही आरंभ हो जाना चाहिए। तो यही कहना चाहते हैं कि जो कुछ श्रेष्ठ स्त्री और कुछ श्रेष्ठ पुरुष को जो ला रहे हैं, उसमें संसर्ग करा रहे हैं, जो उसमें बच्चे उत्पन्न हो रहे हैं, तो मतलब ये पहले से ही काम न चल गया कि वो जो पढ़ाया जाएगा अभिभावक वर्ग को, तो वो तो पहले उसके माता पिता जो भी श्रेष्ठ स्त्री होगी, जो श्रेष्ठ पुरुष होंगे, उनका काम है कि श्रेष्ठ नस्ल का बच्चा पैदा करे, जिस वजह से क्या होगा कि उसे अच्छी तरह से पढ़ाई लिखाई किया जा सके। तो इस प्रकार प्लेटो की परिवार विषयक साम्यवाद की योजना एक साथ अनेक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए है। इसके आधार पर अभिभावक वर्ग अपने सार्वजनिक कर्तव्यों का भली भांति पालन कर सकता है। राज्य में एकता आती है, श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होती है और इससे स्त्रियों को मुक्ति तथा राज्य की सेवा के लिए अवसर प्राप्त होता है। तो प्लेटो का ओवरऑल कहने का मतलब यही था कि वह चाहता था कि राज्य का तरक्की हो, राज्य के जो प्रशासक है, जो अभिभावक वर्ग है, वो अच्छे से अपना कार्य कर सके। तो इसलिए वह चाहते थे कि श्रेष्ठ संतान हो। अगर श्रेष्ठ संतान होगा तो क्या होगा, उसकी पढ़ाई लिखाई अच्छी होगी, वह स्वस्थ रहेगा, स्वस्थ रहेगा तो उसका दिमाग भी तेज चलेगा, वो अच्छा एक प्रशासक बन सकता है। और उसके अलावा क्या हो सकता है, स्त्रियों को मुक्ति मिलेगा, स्त्रियों को सामान्य शिक्षा मिलेगा, वो भी इस जो चूल्हे चौके से वो काम कर रहे हैं उसके अलावा भी बहुत सारे कार्य कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग चर्चा करेंगे कि अरस्तु द्वारा परिवार विषयक साम्यवाद की क्या-क्या आलोचनाएं हैं। तो पहला आलोचना जो करते हैं वो अरस्तु ही करते हैं, जो उसके प्रिय शिष्य हैं। पहला आलोचना करते हैं कि प्लेटो अपने परिवार विषयक साम्यवाद की योजना के अंतर्गत स्त्री और पुरुष के आधारभूत अंतर को दृष्टि में नहीं रखता है। प्लेटो स्त्री और पुरुष में लिंगभेद के अतिरिक्त और कोई अंतर नहीं पाता। एक दृष्टांत द्वारा वह सिद्ध करता है कि कुतिया भी कुत्ते की भांति एक अच्छी पहरेदारी हो सकती है, परंतु उसका यह दृष्टांत दुर्बल प्रतीक होता है। जैसा कि बार्बर ने लिखा है कि स्त्री की प्रकृति में लिंग एकमात्र तथ्य नहीं है जिसमें और केवल जिसमें ही वह पुरुष से भिन्न है, अपितु वह तो उसके समस्त जीवन को प्रभावित करता है। तो जो पहला उसका आलोचना था कि बोला कि प्लेटो है कि स्त्री पुरुष को बस थोड़ा सा ही अंतर समझता है और कोई अंतर नहीं समझता है। और प्लेटो ने एक पशुपालक के रूप में ही समझाया कि मान लीजिए घर का जो सुरक्षा कर रहा है कुत्ता कर रहा है, अगर मान लीजिए हम कुत्ता को हटा करके पहरेदारी वहाँ पे कुतिया से करवाए तो वो भी तो बराबर ही करेगा। इसलिए वो चाहता था कि जो पुरुष है स्त्री है आधारभूत ज़्यादा कुछ अंतर नहीं रखता है, वह यह चाहता था। लेकिन ऐसा बात नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारे अंतर होते हैं, इस वजह से इस पे आलोचना होता है। अब दूसरा आलोचना है कि स्त्री और पुरुष के अस्थायी संबंध की योजना प्रस्तावित करते हुए प्लेटो पति पत्नी के संबंधों की पवित्रता को भूला देता है। पति और पत्नी का संपर्क केवल यौन संबंध के लिए नहीं होता, वरन यह संबंध तो संपूर्ण जीवन का आधार है। इस प्रकार उसका साम्यवाद मानव मनोविज्ञान की अवहेलना करता है और इस दृष्टि में अव्यवहारिक है। ये बात शत प्रतिशत सही है, क्योंकि अगर हम देखें पहले भी कुरान को कहीं से भी उठा के देखते हैं, महाकाव्य से उठा के देखते हैं, रामायण महाभारत कहीं भी, जो पति पत्नी का जो रिश्ता है वो एकदम पवित्र होता है। अब सिर्फ उसमें यौन संबंध के लिए तो पति पत्नी के लिए नहीं होता, वो जानवर तो है ही नहीं। यहाँ पे क्या होता है, एक पवित्र रिश्ता है पति पत्नी का, तो जिस वजह से वह मानव वैज्ञानिक है, जो मनोवैज्ञानिक है, उसका क्या है, अव्यवहारिक अवहेलना हुआ।
तो इस प्रकार से भी इसकी आलोचना किया गया है। तीसरा है कि यह संदेहपूर्ण है कि राज्य के माध्यम से संसर्ग स्थापित कर बुद्धिमानों, सदाचारियों और बलवानों की एक जाति उत्पन्न की जा सकेगी। अनाथ बालक अधिक लड़ारे और मानव जाति के दुर्बल नमूने सिद्ध होंगे। प्लेटो एक संदिग्ध हित के लिए एक मान्यता प्राप्त संस्था को समाप्त करता है जो सदाचार का स्रोत और नागरिकता गुणों की श्रेष्ठ पाठशाला है। यहाँ पे अरस्तु ने इस वजह से किया कि आप तो मान रहे हैं कि बुद्धिमान मिलेगा, सदाचारी मिलेगा, बलवान मिलेगा, तो एक जाति को उत्पन्न कर रहे हैं। जो अनाथ बच्चे हैं तो वो अधिक लड़ा रहे होंगे, मानव जाति का दुर्बल नमूने हैं, क्योंकि उनको अच्छे से लालन पोषण नहीं मिलेगा। एक माँ का, एक पिता का जो प्यार होता है, एक स्नेह होता है, वह उससे अछूता रहेगा। जिस वजह से क्या होगा कि जो प्लेटो जो सोच रहा था कि वो संदिग्ध हित है, वो ऐसा होगा, वो कभी भी ऐसा नहीं भी हो सकता है। तो अब चौथा आलोचना करते हैं कि जो वस्तु सबकी होती है उसकी परवाह करना कोई भी अपना दायित्व, उत्तरदायित्व नहीं समझता। प्लेटो की व्यवस्था में जब बच्चे सबके समझे जाएंगे तो उनका लालन पालन वैसे प्रेम, दुलार, ममता और सावधानी से नहीं हो सकता जैसे वर्तमान परिवार व्यवस्था में होता है। फ्रेंड्स, इसको भी हम लोग समझ सकते हैं कि उदाहरण की तरफ से, जैसे कि अगर रेलवे स्टेशन जाते हैं वो पब्लिक प्रॉपर्टी होती है, तो देखिए वहाँ पे जहाँ मन थूका रहता है, जहाँ मन फेंका रहता है। लेकिन अगर आप किसी के घर जाते हैं, इंडिविजुअल घर जाते हैं, तो उसका घर पूरा साफ सुथरा रहता है, कहीं भी धब्बा दाग कुछ नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वह उसका निजी है। तो इस वजह से वो अरस्तु कहना चाहते हैं कि जो सबके होते हैं उसका कोई भी लालन पालन प्रेम ये सब नहीं होता। इस वजह से अरस्तु ने कहा कि प्लेटोवादी पुत्र होने की अपेक्षा तो निकट संबंधी होना कहीं अधिक उत्तम है। पांचवा आलोचना है, प्लेटो के साम्यवाद में अभिभावक वर्ग को पारिवारिक सुख से वंचित कर दिया गया है। इससे अभिभावक वर्ग प्रसन्न नहीं रह सकेगा और ना ही वह अपने सार्वजनिक कर्तव्यों का संपादन भली भांति कर सकेगा। ये भी जो आलोचना की गई है वो शत प्रतिशत सही है कि अभिभावक वर्ग को अगर पारिवारिक जो सुख होता है उससे अगर दूर कर दिया जाए तो उसका मन ही नहीं लगेगा। वह तो समझेगा ना कि उसका परिवार ही नहीं है, कुछ नहीं है, तो वो किसके लिए करेगा। तो एक होना भी तो चाहिए। छठा है कि उत्तम संतान उत्पत्ति करने के लिए प्लेटो ने अपनी साम्यवादी व्यवस्था को पशु जगत के उदाहरण से पुष्ट करने का प्रयत्न किया है, किंतु पशु जगत के नियमों को मानवीय जीवन पर लागू करना किसी भी दृष्टि से उचित नहीं कहा जा सकता है। तो प्लेटो ने क्या किया कि उत्तम जो संतान पैदा करने के लिए तो उन्होंने क्या किया कि पशु जगत का उदाहरण लिया कि एक गाय है, एक बैल है तो क्या है कि उसमें लाना है। तो उस तरह से जोड़ के प्लेटो ने इसको सिद्धांत को दिया, जो कि पशु और मानव में बहुत बड़ा अंतर है, तो उसको इस प्रकार से लागू करना उचित नहीं समझा सकता है। सातवां आलोचना है, प्लेटो ने इस व्यवस्था का प्रतिपादन राज्य में एकता स्थापित करने के लिए किया है, परंतु प्लेटो के साम्यवाद में स्त्रियों को लेकर झगड़े निश्चित रूप से बहुत अधिक बढ़ जाएंगे। ये भी स्वाभाविक बात है, क्योंकि वहाँ पे स्त्रियां जो है किसी के नहीं है, तो जो सुंदर होगी, उचित होगी, तो सारे लोग चाहेंगे कि वो मुझे मिले, वह मुझे मिले। तो इस वजह से बहुत सारे झगड़े हो सकते हैं, जितने भी एकता है वो सब एकता टूट सकता है, बिखर सकता है। आठवां आलोचना है कि स्त्रियों का साम्यवाद संयम के गुण को नष्ट कर देगा, जो कि श्रेष्ठ चरित्र का एक अत्यंत आवश्यक तथ्य है। तो स्त्रियों का एक अलग औहदा होता है, एक अलग वैल्यू है, उसके चरित्र जो है सबसे इम्पोर्टेंट है, जो कि प्लेटो ने उसके चरित्र को एकदम चरित्रहीन कर दिया है। तो इस वजह से जो उसके संयम के गुण है उसको नष्ट करने का कोशिश किया, जो इसके ऊपर भी आलोचना हो सकता है। अब नौवां पॉइंट है कि प्लेटो की व्यवस्था में अत्यंत निकट संबंधी या स्वयं अपने ही रिक्त से संबंधित व्यक्तियों के साथ अपवित्र कार्य होने की आशंका है। तो फ्रेंड्स, जो एक परिवार होता है उसका एक पवित्रता होता है, उसका एक मर्यादा होता है कि एक परिवार में इस तरह के यौन संबंध स्थापित नहीं किए जा सकते हैं, वह दूसरे के द्वारा ही, दूसरे जाति या दूसरे वर्ग में ही किए जाते हैं, अपने घर में नहीं किया जा सकता। तो इस जो थ्योरी है प्लेटो का, साम्यवाद का जो परिवारवाद का थ्योरी है, तो इसमें यह सटीक फैल नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें पता ही नहीं चलेगा कि कौन है कौन नहीं है। तो अब हम दसवां आलोचना की बात करें तो प्लेटो की व्यवस्था के अंतर्गत व्यक्ति को उस क्षेत्र में केवल एक साधन मान बना दिया गया है, जिसमें स्वाभाविक रूप से व्यक्ति के द्वारा साध्य होने का दावा किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो परिवारवाद को हटा दिया गया है, तो इससे क्या हो रहा है कि वह एक साधन बन गया है और साध्य चाहता है कि राज्य के लिए साध्य चाहता है, वो उचित नहीं है। अगर आप किसी को दबा के करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल हो ही नहीं सकता है। अब ग्यारहवां आलोचना है कि प्लेटो की व्यवस्था का अभिभावक वर्ग पारिवारिक जीवन के व्यवहारिक अनुभव से वंचित रहेगा और उसके द्वारा उत्पादक वर्ग के व्यक्तियों की सामाजिक आवश्यकताओं और समस्याओं को ठीक रूप से नहीं समझा जा सकेगा। ऐसे व्यक्ति योग शासक के रूप में कार्य कर सकेंगे, यह बात बहुत संदेहपूर्ण है। अब मान लीजिए कि शासक है, अभिभावक वर्ग जो शासक है वह तो पारिवारिक जीवन से तो दूर है। अब वो जो उत्पादक वर्ग है उसका जो सामाजिक आवश्यकता है, क्या समस्या है, वो अपने परिवार को, उसके पास परिवार है तो समझेगा कैसे फीलिंग कि कोई उत्पादक वर्ग का परिवार है उसमें क्या क्या समस्याएं आ रहे हैं। तो इससे क्या अयोग्यता का सिद्ध होगा। तो जितने भी आलोचनाएं किए गए हैं वह बहुत ही सटीक और अभी जो ज़मीनी स्तर पर उतारा नहीं ही जा सकता है। तो निष्कर्षतः हम लोग कह सकते हैं कि प्लेटोवादी साम्यवाद के पक्ष में सैद्धांतिक दृष्टि से चाहे कुछ भी क्यों न कहा जाए, उनकी व्यवहारिकता नितांत संदेशा संदेहास्पद है। समाज के एक पक्ष को साम्यवाद की परिधि में लाना और दूसरे को उसके मुक्त रखना अपने आप में नितांत त्रुटिपूर्ण है। परिवार विषयक साम्यवाद की अव्यवहारिकता को इस बात से भी स्पष्ट हो जाती है कि अब तक व्यवहार में इसे कहीं भी अपनाया नहीं जा सका है। तो फ्रेंड्स, जो उसका जो साम्यवाद का जो परिवारवाद का साम्यवाद है उसको कहीं भी प्रैक्टिकली कहीं भी अभी तक कोई भी देश में लागू नहीं किया गया है। उनका सोच बहुत अच्छा है, क्योंकि अगर हम उदाहरण के तौर पे समझे कि मान लीजिए कि एक डीएम का बच्चा है, वह कहीं कॉलेज जा रहा है, तो वहाँ पे उस डीएम के बच्चे को वहाँ के प्रिंसिपल भी रिस्पेक्ट करेगा, वहाँ पे सारे लोग रिस्पेक्ट करेंगे, स्टूडेंट रिस्पेक्ट करेंगे, सारे सारे लोग वहाँ से डरेंगे, उससे उससे बात करने में झिझकेंगे कि कहीं कुछ होगा तो डीएम का बेटा है तो कुछ भी हो सकता है। तो इन सब से क्या हो गया कि वहाँ पे एक मतभेद हो गया है, वहाँ पे एक फासला हो गया है, जिस वजह से वो दोनों के बीच एक दूरी हो गया है, वहाँ पे दो गुट बद-, बदल गए हैं, वहाँ पे सब कुछ बराबर नहीं हो रहा है। तो प्लेटो वही चाहता था कि सारे बच्चे जो हैं सबको एक समान ट्रीट किया जाए, कि सारे जो यहाँ पे भी शिक्षक हैं सब बच्चे को समान ट्रीट किया जाए, लेकिन वैसा पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि वह प्रशासक का बेटा है, तो उसे ज़्यादा प्रॉफिट, ज़्यादा बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने प्लेटो के परिवार विषयक साम्यवाद और या स्त्रियों का साम्यवाद को भली भांति समझने का प्रयास किया है। अब फ्रेंड्स, हम लोग का एक और टॉपिक इसमें साम्यवाद में बचता है, वह है कि जो प्लेटो का साम्यवाद है और आधुनिक साम्यवाद है उसमें तुलना करना है, उसमें बताना है क्या सकारात्मक पक्ष है, क्या नकारात्मक पक्ष है। यह तुलना हम लोग अगले वीडियो के माध्यम से करेंगे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and have a nice day.